नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार comics, BOLTI MAINA। BOLTI MAINA, लेखक BIMAL CHATTERJEE, art work TRISHUL COMICO ART. Rajgarh के राजा रुद्रदत्त की तीन संतानें हुई, लेकिन रानी लाजवती की दोनों बड़ी बहनों की ईर्ष्या के कारण राजा और रानी को अपनी तीनों ही संतानों से बिछोह सहना पड़ा। उन संतानों की जगह जानवरों के बच्चे रखकर दोनों बहनों चंपा व गुलाबवती ने राजा को रानी के विरुद्ध भड़काकर रानी को महल से निकलवा दिया। इधर दोनों बड़ी बहनों द्वारा नदी में बहाए गए दोनों राजकुमारों की तरह सुखदास माली को राजकुमारी भी नदी में बहती हुई मिली और वह उसे भी घर ले आया। पत्नी के पूछने पर उसने सब कुछ कह सुनाया और अंत में बोला, भगवान की माया भी कितनी विचित्र है राधा, अपनी कोई संतान न होते हुए भी उसने हमारे घर तीन संतानें भेज दी। वह तो ठीक है स्वामी, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि वह न जाने ऐसी कौन सी माँ है जो बच्चे पैदा करने के बाद नदी में बहा देती है। सच राधा, वह कोई स्त्री नहीं, डायन ही होगी। तभी चार साल का बालक जय, जो सब बातें ध्यान से सुन रहा था, अपनी तोतली जुबान में बोला, क्या हम तो भी तुम नदी से उठा कर लाए थे, क्या तुम हमारे बापू नहीं हो? माली ने घबराकर तुरंत जय को अपने सीने से लगा लिया। नहीं मेरे बच्चे, तुम हमारे ही बेटे हो और मैं ही तुम्हारा बापू हूँ। फिर ये कौन है? यह तुम्हारी बहन है बेटे। तोती बहन? आहा, फिर तो हम अपनी तोती बहन को प्यार करेंगे। हाँ हाँ, जरूर करो बेटा। बच्चे के प्रति उन दोनों बच्चों का प्यार देख माली व मालिन की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। तुम दोनों लो क्यों रहे हो? नहीं बेटे, रो नहीं रहे, ये तो खुशी के आंसू हैं। उन्हें क्या मालूम था कि जिन बच्चों को वे प्यार से पाल रहे हैं वह उन्हीं के राजा की संतानें हैं। समय गुजरता गया। माली उन तीनों को बहुत ही लाड प्यार से पाल रहा था। कुछ बड़े होकर जय और विजय की एक सैनिक के लड़के से दोस्ती हो गई। सैनिक अपने लड़के के साथ साथ उन दोनों को भी अस्त्र शस्त्र चलाने की शिक्षा देने लगा। वाह, निसंदेह तेज और बहादुर बनेंगे। माली ने अपने घर से कुछ दूरी पर एक बाग लगाना शुरू किया हुआ था, जिसे पाँच साल हो गए थे, लेकिन वह बाग अभी पूरा नहीं हुआ था। जय, विजय व छोटी लड़की नंदिनी भी माली का हाथ बटाया करते थे। आश्चर्य की बात यह थी कि बाग में गाने वाले व हंसने वाले पेड़ भी थे, जिन्हें एक जादूगरनी ने बाग की सुंदरता को देखते हुए माली को उपहार में दिया था। उस बाग को देखने के लिए दूर दूर से लोग व राजे महाराजे आते थे। हा हा हा, अद्भुत! ऐसा अजीबोगरीब बाग आज तक नहीं देखा। समय बीतता गया। एक दिन मालिन स्वर्ग सुधार गई, लेकिन एक दिन जब वे बाग में पहुंचे तो गाने वाले पेड़ों ने फिर वही गाना गाना आरंभ कर दिया। तुम माली के बेटे नहीं हो, राजा के बेटे हो, नदी में बहकर आए हो, यहाँ पल रहे हो।
फिर वही गाना। इस गाने को सुनते सुनते तो हमारे कान पक गए हैं। यहाँ से चलो भैया, इस गाने को सुनकर तो मेरा दिल घबराने लगता है। तीनों बच्चे सोच में पड़ गए। भैया, मेरा ख्याल है पेड़ बिना किसी कारण के इस तरह नहीं गा सकते, जरूर उनके गाने में कुछ रहस्य है। तुम ठीक कहते हो विजय, हो सकता है हम किसी राजा के ही बेटे हो और बापू हमें इसलिए सच सच नहीं बताते हों कि कहीं हम उन्हें छोड़कर न चले जाएं। छोटी बहन कोहनी घुटनों पर और कान को हथेली पर रखे ध्यान से उनकी बातें सुन रही थी कि सहसा बोल उठी, भैया चलो हम बापू के पास चलते हैं, आज उनसे इस रहस्य को जानकर ही रहेंगे। हाँ चलो, आज हम बापू से जिद करके सच्ची बात जानकर ही रहेंगे। फिर वे तीनों बाग से निकलकर तेजी से अपने घर की तरफ बढ़ने लगे। तीनों जब घर में पहुंचे तो माली चारपाई पर लेटा खांस रहा था। तीनों उसकी चारपाई के पास जाकर एक कतार में खड़े हो गए। आ गए मेरे बच्चों, भूख लगी होगी, जाकर खाना खा लो। आह, तीनों एक स्वर में बोल उठे, हम आज खाना नहीं खाएंगे। क्या? क्यों नहीं खाओगे? क्या अपने बापू से नाराज हो? हाँ। माली ने उनकी ओर आश्चर्य से देखा। मेरे बच्चों, तुम लोगों को मुझ बूढ़े से क्या शिकायत है? बताओ, मैं अपने बच्चों के लिए जान भी देने को तैयार हूँ। तब बताइए ना बापू, हम किसके बेटे हैं? पेड़ हमें देखकर ही यह गाना क्यों गाते हैं? बापू, आज तक आप हमें टालते आए हैं, लेकिन आज हम इस रहस्य को जानकर ही रहेंगे। यदि आपको भय हो बापू कि असली बात जानकर हम आपके पास से चले जाएंगे तो हम वायदा करते हैं कि हम आपको छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे, चाहे वह किसी देश का बड़ा राजा ही क्यों ना हो। माली सोच में पड़ गया और कुछ क्षणों तक सोचते रहने के पश्चात माली उन्हें अपने से अलग करता हुआ भर्राए स्वर में बोला, मेरे बच्चों, मैं पूरे विश्वास से यह तो नहीं कह सकता कि तुम राजा की ही संतान हो, लेकिन यह सच है कि तुम मेरी संतान नहीं हो। नदी तुम तीनों को बहाकर लाई थी। मैंने और तुम्हारी माँ ने तो तुम लोगों को सिर्फ पाला ही है, लेकिन जादुई गाना गाने वाले पेड़ तुम्हें राजा की संतान कहते हैं तो उसे झुठलाया भी नहीं जा सकता। मरने से पहले मैं यह राज अवश्य तुम लोगों को बताकर मरता, लेकिन आज तुमने जिद करके मेरे मन का बोझ हल्का कर दिया। अब तो मरने से पहले यही इच्छा है कि तुम्हें तुम्हारे असली माता पिता को सौंप सकूं। तीनों बालक तुरंत माली के सीने से लिपटकर फूट फूट कर रो पड़े। नहीं बापू, चाहे हमारे माता पिता हमें मिल ही क्यों न जाएं, हम तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। मेरे बच्चों, भगवान तुम तीनों के साथ कोई बड़ा नाटक खेल रहा है, लेकिन कभी न कभी उस नाटक का भी अंत होगा और तुम तीनों अपनी असली माँ बाप से मिल सकोगे। तभी माली को खांसी का तेज दौरा उठा और उसने उसी समय प्राण त्याग दिए। हमें छोड़कर मत जाइए बापू, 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 क्या हुआ तुम्हें? तुम खामोश क्यों हो गए बापू? बोलो ना, बोलो। फिर उन्होंने बाग में ही माली की चिता बनाकर उसे जला दिया। ईश्वर तुम्हारी आत्मा को शांति दे बापू, हमें माफ कर देना बापू, हमारी वजह से ही तुम्हारी जान गई। बापू, यदि हमें मालूम होता कि उसी राज के लिए तुम्हारी जान अटकी थी तो हम वह रहस्य कभी न पूछते।
और राख को उन्होंने बाग में ही एक स्थान पर गाड़कर उस पर उसकी समाधि बना दी। तुम हमें छोड़कर कहाँ चले गए बापू? बापू, हम अब किसके सहारे जिएंगे? तीनों ही उस पर सुबह शाम फूल चढ़ाते और रोते। इसी तरह कई दिन बीत गए, लेकिन एक दिन जब वे माली की समाधि पर फूल चढ़ाने गए तो गाने वाले पेड़ों ने एक नया गाना गाना शुरू किया। रोना अब तुम बंद करो, तुम्हारे अच्छे दिन आ गए, राजा से तुम जल्द मिलोगे, यह हम तुमसे कह रहे। अरे, आज तो इसने नया गाना गाना शुरू कर दिया। छोड़ो भैया, चलो बापू की समाधि पर फूल चढ़ाएं। पहले तो उन्होंने उस गाने पर विशेष ध्यान नहीं दिया, लेकिन फिर पेड़ों की बात पर विश्वास कर वे अपने पिता की बाट जोहने लगे। जो भी राजा उनके बाग को देखने आता, वह तीनों उसे ध्यान से देखते। इनमें से जरूर कोई न कोई हमारे पिता होंगे। हाँ, मुझे भी ऐसा ही लगता है। वे जरूर हमें पहचान कर सीने से लगा लेंगे। परंतु जब कोई भी उन्हें अपना बेटा कहकर नहीं पुकारता तो वे निराश हो जाते। ओह, सब चले गए, किसी ने भी हमारी ओर ध्यान नहीं दिया। दुखी मत हो, शायद उनमें हमारे पिता नहीं थे, लेकिन एक न एक दिन वे जरूर हमें मिलेंगे। इसी प्रकार दुख और उदासी में और कई दिन निकल गए। एक दिन की बात है, उनके बाग में एक अत्यंत ही बूढ़ी स्त्री आई। बाग को खूब घूम घाम कर देखने के पश्चात बुढ़िया प्रसन्नता भरे स्वर में उनसे बोली, शाबाश बच्चों, बाग को तुम तीनों ने मिलकर पहले से बहुत अधिक सुंदर बना दिया है। जानते हो, ये गाने व हंसने वाले पेड़ मैंने ही तुम्हारे पिता को उपहार में दिए थे। बुढ़िया का परिचय जान तीनों भाई बहन चौंक उठे। ओह, तो तुम वही जादूगरनी हो? हाँ प्यारे बच्चों, लेकिन हम कैसे विश्वास करें कि तुम वही जादूगरनी हो? अभी विश्वास हो जाएगा, देखो। बुढ़िया ने अपने दोनों हाथ हवा में फैला दिए। सर की आवाज़ हुई और धीरे धीरे उसका कद ऊंचा होने लगा। अरे! कुछ ही देर बाद वह ऊंचे से ऊंचे वृक्ष से भी ऊंची दिखाई देने लगी थी। अब विश्वास आया प्यारे बच्चों कि मैं वही जादूगरनी हूँ। बाप रे, वे तीनों उसके सामने ऐसे लग रहे थे जैसे ऊंट के सामने चूहे। डरो नहीं बच्चों, मैं तुम लोगों को कोई नुकसान पहुंचाने नहीं आई, बल्कि बुढ़िया पहले की भांति साधारण रूप में होकर उनसे बोली, मैं तुम लोगों का काम देखकर तुम्हें भी एक उपहार देना चाहती हूँ। कैसा उपहार? एक BOLTI MAINA, परंतु अपने हाथों से वह मैना तुम लोगों को नहीं दे सकती, सिर्फ उस स्थान का पता बता सकती हूँ जहाँ BOLTI MAINA मिल सकती है। हमें मैना नहीं चाहिए। हाँ, हमें मैना नहीं चाहिए, हो सके तो हमारे माँ बाप का पता बता दो। इन बोलते पेड़ों और बापों से मालूम हुआ कि हम किसी राजा की संतान हैं। हाँ मेरे बच्चों, तुम वास्तव में राजा की ही संतान हो, लेकिन मेरे जादू में इतनी शक्ति नहीं है कि मैं तुम्हें तुम्हारे माँ बाप से मिला सकूं। हाँ, BOLTI MAINA के आने के बाद खुद ब खुद तुम लोगों को तुम्हारे माँ बाप मिल जाएंगे। क्या सच? बिल्कुल सच मेरे बच्चों। ओह, तब तुम हमें उस जगह का पता जरूर बताओ जहाँ BOLTI MAINA मिल सकती है।
तब बूढ़ी जादूगरनी ने कहा, यहाँ से पूर्व में सौ योजन दूर ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं। जिस पहाड़ पर सबसे ज़्यादा बर्फ जमी होगी उसी में BOLTI MAINA तक पहुँचने का द्वार है। अगर तुम लोगों में हिम्मत हुई तो तुम लोग BOLTI MAINA को ला सकोगे, फिर तुम्हें कोई कष्ट नहीं रह जाएगा। सब कुछ सुनने के पश्चात जय दृढ़ स्वर में बोला, हम BOLTI MAINA जरूर लाएंगे दादी अम्मा। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है, लेकिन मैं तुम्हारी कोई सहायता नहीं कर सकती। तुमको अपनी हिम्मत और बुद्धिमानी से ही BOLTI MAINA को लाना होगा। इतना कहकर जादूगरनी लोप हो गई। तीनों बाग में ही बने अपने छोटे से घर में पहुंचे। मैं आज ही रवाना हो जाऊंगा और कुछ ही दिनों में BOLTI MAINA लेकर आ जाऊंगा। भैया, मेरा कहा मानो तो कहीं मत जाओ, मुझे तो डर लगता है कहीं कोई गलत बात ना हो जाए और तुम हमसे बिछड़ जाओ। तू तो नाहक डरती है, देख लेना जल्द ही BOLTI MAINA को लेकर आ जाऊंगा। विजय भैया, तुम ही समझाओ ना बड़े भैया को। मैं क्या समझाऊं बहन, बड़े भैया खुद ही समझदार हैं। वे जो कदम उठा रहे हैं सोच समझ कर ही उठा रहे हैं। ओह, तुम भी मेरा कहा नहीं मानते। जाओ, मैं किसी से नहीं बोलती, जो जी में आए करो। नंदिनी ने रूठ कर मुंह दूसरी ओर फेर लिया। तब जय ने हंसते हुए नंदिनी को गुदगुदी करते हुए कहा, मेरी पगली बहन, यदि तुम इस तरह रुष्ट हो गई तो मैं BOLTI MAINA कैसे ला पाऊंगा? और यदि BOLTI MAINA को नहीं लाऊंगा तो हमें यह कैसे मालूम होगा कि हमारे माता-पिता कौन हैं? जरा हंस तो ना प्यारी बहन। अरे रे, हे, हे, छोड़ो ना भैया, ये क्या कर रहे हो? और नंदिनी खिलखिलाकर हंसने लगी।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
DHANYAWAD।